आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विपक्ष पर हमला। मोदी बोले, एयर स्ट्राइक पाक में हुई, लेकिन इसका सदमा भारत में बैठे कुछ लोगों को लगा। कांग्रेस ने मधुसूदन मिस्त्री को स्क्रीनिंग कमेटी से हटाया। कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल की अध्यक्षता में नई स्क्रीनिंग कमेटी। ग्वालियर में बीजेपी कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज, भूमि पूजन को लेकर हुआ विवाद। देशवासियों को सरकार की एक और सौगात, मोदी ने किया one nation one card launch. और तीसरे माले से गिरा बच्चा हाई टेंशन लाइन में उलझा और फिर सड़क पर जा रही महिला पर जा गिरा। नमस्कार, मैं हूँ अनुराग, आप देख रहे हैं दखल न्यूज, दखल आपके हक में। लेकिन अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि विपक्ष वायुसेना की कार्रवाई पर सवाल उठाकर उनका मनोबल कम कर रहा है। मोदी ने कहा, एयर स्ट्राइक पाक में हुई, लेकिन इसका सदमा भारत में बैठे कुछ लोगों को लगा। विपक्ष के नेता उस दिन से इस तरह चेहरा लटकाए हुए हैं जैसे ना जाने कौन सा दुखों का पहाड़ टूट पड़ा हो। प्रधानमंत्री धार में एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे।
धार में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, पहले मुझे 16 फरवरी को धार आना था, लेकिन पुलवामा में आतंकी हमले के कारण वो कार्यक्रम टल गया था। आज ऐसे समय आपके बीच आया हूँ जब उस हमले का मुंहतोड़ जवाब हमारी वायुसेना ने आतंकियों के घर में घुसकर दिया है। भारत ने अब आतंकियों और आतंक के सरपरस्तों को डंके की चोट पर कह दिया है कि अब उनके सामने सुधरने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। फिर भी नहीं सुधरेंगे तो क्या करेंगे, क्या होगा, ये भी बता दिया गया है। प्रधानमंत्री ने कहा, हमारी सेना के पराक्रम पर आपको गर्व है कि नहीं? आपको लगता है कि उन्होंने सही किया? पूरे देश को लगता है कि हमने सही किया। सारी दुनिया ने कह दिया कि हिंदुस्तान के सामने यही रास्ता था। हमारे देश का दुर्भाग्य है कि यहाँ कुछ ऐसे लोग हैं जिनको ऐसा नहीं लगता। सबसे लंबे समय तक देश में शासन किया जिस पार्टी के नेताओं ने हमारी पराक्रमी सेना के हाथ बाँध रखे थे, उसके नेता अब हमारे वीर जवानों के सामर्थ्य पर सवाल उठा रहे हैं।
से इसी कांग्रेसी रवैये की वजह से पहले आतंकियों को मुंहतोड़ जवाब नहीं मिल पाया और आज ये एयर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल कर रहे हैं। लेकिन जब इनकी सरकार थी तब क्या होता था? आज जिस तरह हम आतंकियों के ठिकानों पर स्ट्राइक करते हैं, आतंकियों के स्लीपर सेल्स पर स्ट्राइक करते हैं, लेकिन ये हर आतंकी हमले के बाद।
प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, मध्य प्रदेश के एक नेता जरा और आगे नजर आते हैं। साथियों, सुबह ही इन महाशय ने पुलवामा में हुए आतंकी हमले को दुर्घटना करार दिया है। ये ऐसे ही नहीं बोले हैं, ये उनकी मानसिकता है और ये उनकी रगों में पड़ा हुआ है। आतंकियों को बचाने, उनका पक्ष लेने के लिए ये उनके हमले को हादसा बता रहे हैं। क्या पुलवामा में जो हुआ वह हादसा था? उनके सभी राक्षसी कृत्य की गंभीरता को कम करने की कोशिश है ये कि नहीं? ये नामदार परिवार के खास सिपाह सालार हैं, जिन्हें आतंक को बढ़ावा देने वाले शांति दूत नजर आने लगे हैं। इन्हें ओसामा बिन लादेन शांति दूत लगता है। मुंबई हमले में उन्होंने ही पाक को क्लीन चिट दी थी और जाँच की दिशा को भटकाने का काम किया था।
धार की सभा के ज़रिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश में चुनावी शंखनाद कर दिया है। अब खबर कांग्रेस से। लोकसभा चुनाव में प्रत्याशी चयन के लिए कांग्रेस अध्यक्ष ने स्क्रीनिंग कमेटी का ढांचा बदल दिया है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के वरिष्ठ नेता मधुसूदन मिस्त्री को इससे अलग करते हुए एआईसीसी के संगठन प्रभारी महासचिव के सी वेणुगोपाल की अध्यक्षता में स्क्रीनिंग कमेटी बनाकर लोकसभा चुनाव के प्रत्याशियों की चयन प्रक्रिया को शुरू किया गया है।
मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2018 हो या इसके पहले के लोकसभा चुनाव, तब अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के वरिष्ठ नेता मधुसूदन मिस्त्री की अध्यक्षता में स्क्रीनिंग कमेटी बनाई जाती रही है। हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव में भी मिस्त्री का अध्यक्षता वाली कमेटी ने भोपाल और दिल्ली में कई दौरों की बैठक के बाद प्रत्याशी चयन हुआ था। लेकिन लोकसभा चुनाव 2019 के लिए मिस्त्री की अध्यक्षता वाली स्क्रीनिंग कमेटी की व्यवस्था को बदलकर संगठन प्रभारी महासचिव और सांसद के सी वेणुगोपाल को इसकी ज़िम्मेदारी दी गई। वेणुगोपाल के अलावा प्रदेश प्रभारी महासचिव दीपक बाबरिया और प्रदेश प्रभारी सचिव संजय कपूर, सुधांशु त्रिपाठी, हर्षवर्धन सपकाल व वर्षा गायकवाड़ की भूमिका अब अहम बना दी गई है। स्क्रीनिंग कमेटी में पीसीसी के अध्यक्ष और मुख्यमंत्री की दोहरी भूमिका में कमलनाथ प्रदेश का प्रतिनिधित्व करेंगे। स्क्रीनिंग कमेटी की दूसरी बैठक 7 मार्च को दिल्ली में होगी। सूत्र बताते हैं कि दूसरी बैठक में कई सीटों पर प्रत्याशी चयन को अंतिम रूप दे दिया जाएगा, लेकिन इसका ऐलान चुनाव की आचार संहिता लागू होने के बाद ही किया जाएगा।
पहले हमेशा स्क्रीनिंग कमेटी में मधुसूदन मिस्त्री हुआ करते थे।
अब खबर ग्वालियर से। ग्वालियर में अस्पताल के भूमि पूजन कार्यक्रम से पहले पुलिस ने विरोध जता रहे भाजपा कार्यकर्ताओं पर जमकर लाठियाँ भांजी। हालात इतने तनावपूर्ण हो गए कि पुलिस को वाटर कैनन और आँसू गैस का भी इस्तेमाल करना पड़ा। करीब दो घंटे तक चले हंगामे के बाद पुलिस ने 300 भाजपा कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया, जिनमें सांसद अनूप मिश्रा भी शामिल हैं।
प्रदेश में श्रेय की राजनीति अब बवाल का कारण बनती जा रही है। अस्पताल का ये प्रोजेक्ट शिवराज सिंह चौहान सरकार के कार्यकाल का है। कुछ तकनीकी पेंच आने के कारण इसका भूमि पूजन नहीं हो पाया था। अब सरकार बदली तो स्थानीय कांग्रेस विधायक ने इस अस्पताल का भूमि पूजन ज्योतिरादित्य सिंधिया से कराना तय किया। इसी बात को लेकर भाजपा ने आपत्ति जताई। बड़ी संख्या में भाजपा कार्यकर्ता सुबह से ही यहाँ इकट्ठा हो गए और नारेबाजी करते हुए उन्होंने सड़क भी जाम कर दी थी। विरोध कर रहे भाजपा कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस विधायक मुन्ना लाल गोयल को कार्यक्रम स्थल की ओर जाने नहीं दिया। पुलिस द्वारा काफी समझाइश के बाद भी भाजपा कार्यकर्ता यहाँ से नहीं हटे। इसी दौरान भाजपा कार्यकर्ताओं और पुलिसकर्मियों में झड़प हो गई। धक्का मुक्की के साथ शुरू हुई ये झड़प जब नियंत्रित नहीं हुई तो पुलिस ने यहाँ कार्यकर्ताओं पर लाठियाँ बरसा दी। इससे पूरे प्रदर्शन स्थल पर अफरा तफरी मच गई। लाठीचार्ज में कई बीजेपी कार्यकर्ता घायल भी हुए। लाठीचार्ज के बाद भी विरोध जारी रहा तो पुलिस ने वाटर कैनन चलाकर कार्यकर्ताओं को खदेड़ा। इसमें भी कई कार्यकर्ता घायल हुए। बाद में करीब 300 कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया गया। इस पूरे मामले को लेकर महापौर विवेक सेजवलकर का कहना है कि ये नैतिक रूप से गलत है। काम किसी और का श्रेय कोई और दूसरा ले जाए, यह लोकतंत्र के विरुद्ध है। केवल पत्थरों पर नाम लिखकर श्रेय लेना नहीं चाहिए। अधिकारी या जो भी ऐसा कर रहे हैं वे अतिथियों को झूठन खिला रहे हैं, उनका अपमान करा रहे हैं। इधर कांग्रेस का कहना है कि हजार बिस्तर के अस्पताल के लिए भाजपा सरकार केवल भूमि पूजन तक सीमित रही, लेकिन सत्ता में आते ही कांग्रेस ने इस मामले में तेजी से काम किया और सारी बाधाएँ दूर की। इसीलिए भाजपा को विरोध का नैतिक अधिकार नहीं है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद में देश को एक बड़ी सौगात देते हुए one nation one card launch कर दिया। नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड का नाम से पेश किया गया ये कार्ड आपको देश के किसी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफर करने की आज़ादी देगा और इसकी मदद से आप वहाँ भुगतान कर सकेंगे। इसका मतलब आपको हर वक्त जेब में कैश रखकर चलने की आवश्यकता नहीं होगी।
वन नेशन वन कार्ड को भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने ऑटोमेटिक फेयर कलेक्शन सिस्टम स्वागत के साथ ईजाद किया है। देश के सभी शहरों के ट्रांसपोर्ट सिस्टम में इससे भुगतान किया जा सकेगा। किसी भी शहर के ट्रांसपोर्ट सिस्टम में एक कार्ड से भुगतान किया जा सकेगा। साथ ही रुपए कार्ड में इसमें जोड़ दिया जाने के बाद क्रेडिट कार्ड की तरह पैसा निकाला भी जा सकेगा। इस फीचर के जरिए टिकट काउंटर की पीओएस मशीन पर कार्ड का उपयोग करने के अलावा आप मेट्रो रेल स्मार्ट कार्ड के तौर पर भी इसका उपयोग कर पाएँगे। अब बैंक जो भी नए डेबिट कार्ड जारी करेंगे उनमें national common mobility card feature होगा। ये किसी और वॉलेट की तरह ही काम करेगा।
साथियों, अब से कुछ देर पहले मैंने एक कॉमन मोबिलिटी कार्ड की सुविधा का भी शुभारंभ किया है, देश को अर्पण किया है। और मेरी दृष्टि से आज अहमदाबाद को तो जो मिला सो मिला, गुजरात को जो मिला सो मिला, लेकिन इस कार्यक्रम से मैं पूरे हिंदुस्तान को एक नई सौगात दे रहा हूं।
इस तरह के कार्ड तो लॉन्च किए जाते रहे, लेकिन इनको लेके तमाम सारी दुविधाएँ भी पैदा होती रहती हैं। आधार कार्ड का मसला अभी तक सुलझा नहीं है। फिलहाल वक्त हो गया एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
मैं कोस्ट गार्ड नहीं, पर समंदर पर होने वाली हर हरकत पर मेरी नज़र है।
I am not a sniper पर देश के दुश्मनों को बेझिझक शूट कर सकती हूँ।
मैं कोई पुलिस या आर्मी ऑफिसर नहीं, पर अगर मुझे किसी पर शक आए तो उसकी पूछताछ मैं अच्छी तरह से कर सकता हूँ।
ये कोई चेक पोस्ट नहीं, पर यहाँ से हर गलत काम करने वालों को रोक सकता हूँ।
मैं कंप्यूटर से घुसपैठ करने वाले आतंकवादियों को अपने हाथों से रोक सकता हूँ।
कोई भी जिम्मेदारी निभाने के लिए हमें किसी वर्दी, ओहदे या तजुर्बे की जरूरत नहीं। जहाँ हो वहीं से देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी निभाएँ। देश का सच्चा सिपाही बने। जय हिंद।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। अब खबर मध्य प्रदेश के शिवपुरी से। कहते हैं कि जाको राखे साइया उसे मार सके ना कोई। शिवपुरी के राघवेंद्र नगर में दो साल का मासूम तीसरी मंजिल से नीचे गिरा और सकुशल बच गया। हालाँकि उसे मामूली चोट जरूर आई है। महाशिवरात्रि पर हुई इस घटना में मासूम बच्चे के सुरक्षित बचने को लोग शिव की कृपा मान रहे हैं। ये पूरा घटनाक्रम सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया है।
राघवेंद्र नगर में गुप्ता टाइल्स शोरूम के सामने बीती शाम ये हादसा हुआ। दो साल का मासूम बालक कार्तिकेय यादव बिल्डिंग की तीसरी मंजिल पर खेल रहा था और अचानक वो रेलिंग पर चढ़ गया। संतुलन बिगड़ने से वो रेलिंग पर लटक गया और नीचे गिरने लगा।
इसी समय वो पहले हाई टेंशन लाइन से टकराया, तार टकराने से फॉल्ट हुआ और तारों में चिंगारी दौड़ गई। इसके बाद कार्तिकेय नीचे से गुजर रही एक महिला के ऊपर जा गिरा। इस कारण बच्चे की जान बच गई, उसे मामूली चोट आई। कार्तिकेय के गिरते ही लोग दौड़े और बच्चे को उठाया। लोगों ने उसे तुरंत जिला अस्पताल में भर्ती कराया। यहाँ से उसे ग्वालियर रेफर कर दिया गया। कार्तिकेय के पिता राजवीर ने बताया कि बच्चे की हालत में सुधार है। महाशिवरात्रि पर हुए इस हादसे में कार्तिक की जान बच गई। लोग इसे भगवान शिव की कृपा ही मान रहे हैं।
छतरपुर में लगातार अवैध रूप से चल रहा रेत उत्खनन जारी है। रेत माफियाओं के हौसले इस कदर बुलंद हैं कि बीजेपी विधायक राजेश प्रजापति ने रेत माफियाओं से जान के खतरे की आशंका जताई है।
MP में सरकार को बदले भले ही दो महीने हो गए हों, लेकिन छतरपुर में रेत माफिया अभी भी अवैध उत्खनन कर रहे हैं। इन रेत माफियाओं के खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे चंदला सीट के बीजेपी विधायक राजेश प्रजापति ने इन रेत माफियाओं से जान के खतरे की आशंका जाहिर की है। उनका आरोप है कि उनके विधानसभा क्षेत्र के सरवई, गौरीहार और गौरा में केन नदी से रेत का अवैध उत्खनन बड़े पैमाने पर जारी है और उनके क्षेत्र में कांग्रेस के सभी विधायक मिलकर अवैध रेत का उत्खनन सिंडिकेट बनाकर कर रहे हैं। इतना ही नहीं, उनका कहना है कि प्रदेश सरकार के मंत्रियों और कांग्रेस के विधायकों की उनके क्षेत्र में रेत की खदानों पर नजर है।
कांग्रेस जो मुद्दे जो मुद्दे लेके आई थी वो पूरी तरीके से भटक चुकी है। जिन किसानों को भरोसा दिया था वो किसानों का मुद्दा लेकर भटक चुकी है, पूरा रेत में लग गई है। रेत की खदानें अब मेरे विधानसभा क्षेत्र चंदला में कुल मिला के वहाँ पे जितनी भी खदानें हैं और हमारी केन नदी है, पूरे विधायक यहाँ के नहीं पूरे मध्य प्रदेश के विधायक वहाँ पे नज़र लगाए हुए हैं, मंत्री तक नज़र लगाए हुए हैं और काम भी चालू कर दिया है। वहाँ पे आप चले जाइए रात में तो दिन रात यानी वहाँ पे मशीनें आठ आठ एल एन टी एक जगह खोदने में लगी हुई है। मैं तो एक दिन गया, मैंने सबको फ़ोन लगाया, एसपी साहब को लगाया, कलेक्टर साहब को लगाया, किसी ने फ़ोन नहीं उठाया। यानी पता नहीं क्या है, गोरख धंधा चालू किए हुए हैं या प्रशासन पूरा मिल के काम कर, कर रहा है, तभी तो फ़ोन नहीं उठा रहे हैं।
माननीय आर डी प्रजापति जो चंदला के विधायक हुआ करते थे, उन्होंने जाकर वहाँ पर इस्तीफे तक की धमकी दी थी, आपके चैनल के माध्यम से सबको विदित है। और ये जो कर रहे हैं उनकी नूरा कुश्ती है। वो यहाँ पर आके और सारे भारतीय जनता पार्टी के लोग जिस तरीके से पंद्रह सालों से उत्खनन कर रहा था, वैसे ही उत्खनन वो अभी भी कर रहा है।
विधायक का आरोप है कि अब जब उन्होंने इस मामले की आवाज बुलंद की तो उन्हें प्रशासन ने सुरक्षा तक नहीं दी। वहीं उनके क्षेत्र में दिल्ली के एक व्यापारी को 24 घंटे में तीन रेत खदानों की अनुमति दे दी गई। इस मामले में कांग्रेस का कहना है कि बीजेपी के नेता रेत का अवैध कारोबार कर कांग्रेस को बदनाम कर रहे हैं।
मध्य प्रदेश कांग्रेस के प्रदेश महामंत्री महेंद्र सिंह चौहान का आरोप है कि भाजपा विधायक विश्वास सारंग ने अवैध रूप से अपना ऑफिस बनाया है। चौहान ने उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की।
सरकार भोपाल के लिंक रोड पर बने विधायक विश्वास सारंग के इस दफ्तर के कागज खंगाल रही है।
कांग्रेस के महामंत्री महेंद्र सिंह चौहान, उनका कहना है नेक्सा शोरूम और विधायक विश्वास सारंग का ऑफिस बिना नगर निगम की परमिशन से अवैध रूप से बना है। लिंक रोड वन पर सारंग के इस विवादित भवन का भी कांग्रेस ने घेराव किया। इस भवन में फिलहाल नेक्सा शोरूम संचालित है और सारंग का कार्यालय भी यही है। कांग्रेस ने इस भवन के निर्माण, अधिपत और आवासीय क्षेत्र में व्यावसायिक गतिविधि को लेकर कई सवाल उठाकर सरकार से जाँच की मांग की है। कांग्रेस का आरोप है कि इस भवन की ना तो निर्माण अनुमतियाँ हैं और ना ही कब्जे संबंधी कोई दस्तावेज। कांग्रेस ने सारंग को घेरने के लिए निशांत कॉलोनी स्थित सारंग के भवन पर भी कई सवाल खड़े किए हैं। कांग्रेस के प्रदेश महामंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह चौहान सहित कई कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने मौके पर पहुंचकर इस भवन के आधिपत्य से लेकर पाँच अहम सवाल खड़े किए हैं। डॉक्टर महेंद्र सिंह का कहना है कि मुख्य मार्ग पर यह भवन सरकार, शासन व प्रशासन को चिढ़ा रहा है। आम व्यक्ति इस तरह कोई गतिविधियाँ करता है तो अब तक उसका भवन जमींदोज कर दिया जाता है।
लोगों को सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं मिल पा रहा है। हर तबके के लोगों को इन योजनाओं का लाभ मिले, इसके लिए रीवा में कलेक्ट्रेट का घेराव कर मुख्यमंत्री कमलनाथ के नाम एक ज्ञापन सौंपा गया।
रीवा में नारी चेतना मंच, समाजवादी जन परिषद, विंध्याचल जन आंदोलन और ग्राम मोहरबा बचाओ संघर्ष समिति ने मिलकर कलेक्ट्रेट का घेराव कर मुख्यमंत्री कमलनाथ के नाम ज्ञापन सौंपते हुए कहा कि ग्राम मोहरबा में गरीबी में जीने वाले परिवारों के सदस्यों को पूरी तरह सूचीबद्ध किया जाए और प्रधानमंत्री आवास योजना अंतर्गत कराए गए सर्वेक्षण कार्य पर सभी गरीबों को पक्का घर आवंटित कराया जाए। मध्यान्ह भोजन में हो रही विसंगतियों को दूर किया जाए।
लोग देते हैं तो उसमें छांट छूट करके दो चार बना दी जाते हैं, उस पर भी एक सामान आदमी से सर्वे कराया जाता है रेणु सिंह द्वारा। और इनको पक्का मकान नहीं मिला है। पच्चीस जुलाई 2018 को हम लोग आए थे तो आश्वासन दिया गया था, सर्वे किया गया था, लेकिन आज तक न कोई नाली की व्यवस्था और ये लोग पन्नी लगा करके रह रहे हैं, नारकी जीवन जी रहे हैं, घर भी नहीं है।
घर भी नहीं है, घर भी नहीं है। हाँ।
और पटवारी कहती हैं कि इनके पास मोटरसाइकिल है और टीवी है, इसलिए ये अपात्र हैं।
हम लोग यहाँ पर ग्राम मोहरबा चार सौ बयासी के जो पीड़ित लोग हैं उनके समर्थन में यहाँ पर धरना पर हैं और अभी बात हुई है यहाँ के अधिकारी से, उन्होंने आश्वासन दिया है कि आपकी मांगों पर पंद्रह दिन के अंदर कार्रवाई करेंगे।
हाँ।
अब वो अधिकारी आए थे, लगता है कोई बता रहा था कि डिप्टी कलेक्टर रेंज के अधिकारी हैं, बहुत उनकी हमने परिचय नहीं हुआ, लेकिन बिहार कलेक्टर आए थे, कलेक्टर साहब मीटिंग में थे तो उनको भेज दिया था, तो वो आश्वस्त करके गए।
अच्छा। जी। जी।
उन्होंने पावती भी दी है।
जी।
वो पावती कहाँ है?
हुँ।
पावती उन्होंने पावती खुद दी है।
ज्ञापन में कहा गया कि लंबे समय से स्कूली बच्चे भी कई तरह के दुर्व्यवस्था का शिकार हो रहे हैं, जिसकी छापा मार कर जाँच करवाई जाए।
इंदौर के पूर्व डीआईजी और वर्तमान में पुलिस मुख्यालय भोपाल में पदस्थ डीआईजी हरिनारायणचारी मिश्र के वाहन का भोपाल में एक्सीडेंट हो गया। मिश्र का वाहन लालघाटी इलाके में डिवाइडर से टकरा गया।
लालघाटी इलाके में पुलिस मुख्यालय में पदस्थ उप पुलिस महानिरीक्षक हरिनारायण चारी मिश्र का वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो गया। लोगों ने बताया कि वाहन दुर्घटना में बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। एक अन्य तेज रफ्तार वाहन से बचने के कारण यह हादसा हुआ, लेकिन अच्छी बात यह रही कि डीआईजी मिश्र सकुशल हैं। इस घटना में गाड़ी के चालक और एक पुलिसकर्मी को मामूली चोटें आईं। घायलों का फिलहाल अस्पताल में इलाज चल रहा है।
आतंकवादियों के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक के बाद हर तरफ सेना की चर्चा है। शिवरात्रि के अवसर पर भगवान शिव का श्रृंगार बड़े ही अलग अंदाज में किया गया, जहां शिवजी को भारतीय सेना की पोशाक पहनाकर उनका श्रृंगार किया गया।
बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज परिसर मंदिर में शिवरात्रि पर भगवान शिव की प्रतिमा का बड़े ही अलग अंदाज में श्रृंगार किया गया और उनको भारतीय सेना की पोशाक पहनाकर एक अलग लुक दिया गया। शिवजी को इस नए अंदाज में देखकर भक्तों की भीड़ उमड़ पड़ी और लोग उनके दर्शन करने के लिए पहुंचे। पाकिस्तान में आतंकी अड्डे पर सर्जिकल स्ट्राइक के बाद से देश का माहौल ही कुछ ऐसा बन गया है कि भक्त भगवान को भी एक रक्षक के रूप में देख रहे हैं।
भगवान शिव और उनके भक्त दोनों की लीलाएं अपरंपार हैं और फिलहाल हो गया है एक ब्रेक का वक्त, तो ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
मैं कोस्ट गार्ड नहीं, पर समंदर पर होने वाली हर हरकत पर मेरी नज़र है।
I am not a sniper, पर देश के दुश्मनों को बेझिझक शूट कर सकती हूँ।
मैं कोई पुलिस या आर्मी ऑफिसर नहीं, पर अगर मुझे किसी पर शक आए तो उसकी पूछताछ मैं अच्छी तरह से कर सकता हूँ।
ये कोई चेक पोस्ट नहीं, पर यहाँ से हर गलत काम करने वालों को रोक सकता हूँ।
मैं कंप्यूटर से घुसपैठ करने वाले आतंकवादियों को अपने हाथों से रोक सकता हूँ।
कोई भी जिम्मेदारी निभाने के लिए हमें किसी वर्दी, ओहदे या तजुर्बे की जरूरत नहीं। जहां हो वहीं से देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी निभाएं। देश का सच्चा सिपाही बने। जय हिंद।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। छतरपुर के पास तेज रफ्तार बस ने कार को टक्कर मार दी, जिसमें आठ लोग घायल हो गए। एक महिला की हालत गंभीर बनी हुई है, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
महाशिवरात्रि पर मैहर जा रहे श्रद्धालुओं की कार को ग्राम बसारी के पास तेज रफ्तार बस ने बुरी तरह टक्कर मार दी। इस दुर्घटना में कार में सवार आठ लोग जख्मी हो गए। इनमें से एक महिला की हालत नाजुक बनी हुई है। इन्हें जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया गया है। घटना के बाद बस का चालक बस छोड़कर फरार हो गया। पुलिस मामले की तलाश में जुटी हुई है।
झांसी से मैहर जा रहे थे। उधर से वो आ रहा था बस वाला। तो ड्राइ हमारे ड्राइवर ने जो गाड़ी इस साइड दाबी तो उसी साइड उसने दाब दी। तो सामने से फिर इस साइड डिवाइडर था। तो और कहीं रास्ता मिला नहीं तो सामने फिर सामने से भिड़ दी उसने। फिर जितने लोग थे पूरे घायल हो गए। और दो चार दो छः छः सात बच्चे थे और चार पाँच हम बड़े लोग थे।
सूचना की जानकारी जैसे ही मिली है तो हम घटना स्थल पर पहुँचे, जहाँ पर हमने देखा कि एक मारुति वैन और बस का एक्सीडेंट हो गया था, जिसमें सात आठ व्यक्ति घायल थे। उनको हम प्राथमिक उपचार करते हुए जिला चिकित्सालय लेकर आए। ये वैन झांसी से मैहर के लिए जा रही थी और बस उससे अपोजिट डायरेक्शन में आ रही थी, जिस बीच में ये बसारी के आगे थोड़ा सा एक्सीडेंट हो गया था। बस का तो पता नहीं है, लेकिन ये पता है कि वो सतना से आ रही थी। चार बच्चे लेकर आए हैं हम और तीन व्यक्ति गंभीर रूप से घायल थे। उनको हमने जिला चिकित्सालय में भर्ती करवाया।
इसमें कुछ बच्चे सेफ हैं?
हाँ, बच्चों को ज़्यादा चोट नहीं आई है, उनका हमने प्राथमिक उपचार किया हुआ है और जो क्रिटिकल हैं वो एक ही आदमी उसमें मैन क्रिटिकल रहा है, बाकियों को हमने भर्ती करवा दिया है।
बच्चों को चोटें नहीं आई ये बताओ।
टीवी धारावाहिकों में मुख्य किरदार निभा रही टीना दत्ता ने मोहित मल्होत्रा पर छेड़छाड़ का आरोप लगाया है और कहा है कि वो शूटिंग के दौरान उन्हें गलत तरीके से छूते हैं।
फिलहाल एकता कपूर के शो डायन में टीना दत्ता और मोहित मल्होत्रा मुख्य किरदार निभा रहे हैं। यह शो और टीवी के लोकप्रिय धारावाहिकों में से एक है। इस शो से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि मोहित टीना को गलत तरीके से छूते हैं और उन्हें परेशान करते हैं। बता दें कि टीना अपने को स्टार के साथ खुश नहीं है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार टीना मोहित के इस बर्ताव से परेशान है। मोहित मल्होत्रा बेवजह सीन में जितनी डिमांड नहीं है उससे ज्यादा अपनी सीमाएँ लांघने की कोशिश करते हैं और कई बार सीन के दौरान टीना को गलत तरीके से छूते हैं।
टीना ने अपनी तरफ से उन्हें चेतावनी दी है और यह भी कह दिया है कि वह इस बात को लेकर शिकायत करेंगी, लेकिन मोहित ने अपनी सफाई में कहा है कि वह सीन के डिमांड को ध्यान में रखते हुए ही ऐसा करते हैं। यही नहीं, टीना एक दिन बहुत गुस्से में भी थी और सेट पर काफी खराब माहौल हो गया था। मोहित की बदसलूकी से परेशान होकर टीना सेट पर रो पड़ी थी। यह अब तक पता नहीं चल पाया है कि शो के मेकर्स तक यह बात पहुँची है या नहीं और मेकर्स ने इस पर क्या कदम उठाए हैं। ऐसे दौर में जहाँ मीटू मूवमेंट चरम पर है, इस तरह की खबरें सामने आना काफी शॉकिंग है। वैसे टीना कुछ दिनों पहले भी अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर सुर्खियाँ बटोर चुकी हैं। टीना ने यह बात भी कही कि उनका एक्स बॉयफ्रेंड उन्हें बहुत तंग करता है, जिसके चलते वे काफी परेशान थीं और यही वजह है कि उन्होंने उनके साथ ब्रेकअप कर लिया था।
अभिनंदन और भारतीय वायुसेना का नाम इस वक्त बच्चे बच्चे की जुबान पर है। ऐसे में जाह्नवी कपूर की एक अपकमिंग फ़िल्म की खूब चर्चा है, जिसका भारतीय वायुसेना से गहरा नाता है। ये फ़िल्म देश की पहली IAF combat pilot Gunjan Saxena की बायोपिक पर बन रही है, जिसे करण जौहर प्रोड्यूस कर रहे हैं।
यह फिल्म देश की पहली IAF combat pilot Gunjan Saxena की बायोपिक पर आधारित है, जिसे करण जौहर प्रोड्यूस कर रहे हैं। गुंजन ने 1999 में हुए कारगिल वॉर में एक अहम रोल निभाया था, जिसकी बहादुरी के लिए गुंजन को शौर्य चक्र से सम्मानित भी किया गया था। वहीं जाह्नवी फिल्म में गुंजन का किरदार निभा रही हैं, जबकि उनके पिता अनुज सक्सेना के रोल में बेहतरीन एक्टर पंकज त्रिपाठी नजर आएँगे। फिल्म की शूटिंग मार्च में शुरू होगी। लखनऊ में इसकी फिल्म की शूटिंग की जाएगी। फिल्म का निर्देशन शरण शर्मा कर रहे हैं। जाह्नवी गुंजन का किरदार निभाने के लिए फिलहाल अपना वजन बढ़ा रही हैं। श्रीदेवी और बोनी कपूर की बेटी जाह्नवी ने पिछले साल फिल्म धड़क में बड़े पर्दे पर डेब्यू किया था। मराठी फिल्म सैराट के इस रीमेक को करण जौहर ने प्रोड्यूस किया था, जिसका निर्देशन शशांक खेतान ने किया था। फिल्म कॉमर्शियल सक्सेसफुल रही। धड़क में जाह्नवी के पिता का रोल आशुतोष राणा ने निभाया। इसके अलावा जाह्नवी करण जौहर के निर्देशन में बन रही फिल्म तख्त में भी नजर आने वाली है।
इस बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज़, दखल आपके हक में। हम छोड़ जा रहे हैं आपके लिए जर्जर भोपाली को, जो अपने ही अंदाज में सुनाएँगे आपको भैरन समाचार।
नमस्कार, मैं हूँ जर्जर भोपाली और welcome कर रहा हूँ आपको भेरंट समाचार में। और आज तो समाचार वाकई भेरंट है, बता रहा हूँ। हमारे देश का है ना शेर आ गया है, अभिनंदन। पूरा देश है ना जोश में है, जुनून में है, पटाखे चल रहे हैं, मिठाइयाँ बढ़ रही हैं, नाच गाने हो रहे हैं, बता रहे हूँ। ये तो मज़ा आ रही है, बता रहे हूँ। और मेरे को कल है ना इमरान खान का फ़ोन आया था, उन्होंने कहा हमने है ना दो बजे भेज भेज रहे हैं वहाँ पे बाघा बॉर्डर पे। तो हम है ना सुबह से जाके बारह बजे आके बैठ गए वहाँ पे बाघा बॉर्डर पे, देखते रहे, आँखें टकटकी लगाए उधर अटारी पे, और वहाँ कोई नहीं दिखा। मैं मैंने कहा आ रहे होंगे, आ रहे होंगे, और मैं वे, वेट करता रहा दो बजे तक, दो बजे तक नहीं आए। और मैंने कहा अब क्या करूँ, मैंने कहा ये तो इनकी बात है, कुत्तों की लातें, इनका क्या भरोसा पाकिस्तान का, क्या बोले क्या करें। तो मैं फिर वापस लौट के है ना घर पे आ गया।
बता रहे हूँ, फिर खाना वाना खाया मैंने। मैंने कहा, अब देखता हूँ टीवी खोला। और टीवी खोला तो उसमें हम बताया कि चार बजे आ रहे हैं। चार बजे से मैं बैठ गया टीवी के सामने। आ रहे हैं, आ रहे हैं। और टीवी की एंकर है तो भैया ऐसा गला फाड़े दे रही थी, गले या बाहर निकाल दे रही थी। ये देशभक्ति तो इनमें ही है सबसे ज़्यादा, बता रही हूँ। ये हम लोग में देशभक्ति नहीं है क्या? ये देशभक्ति का मतलब ये थोड़ी है गला फाड़ो। अरे इमोशंस कंट्रोल करना चाहिए ऐसे टाइम पे हाँ। वो मैं बैठा रहा, अभी आ रहे हैं, ये हो रहा है, साढ़े पाँच बजे आएँगे, और मैं बैठा रहा टीवी के सामने, है ना। और फिर उसके बाद क्या हुआ, ये खबर आई, बोले वो बीटिंग रिट्रीट होगी, उसके बाद भेजेंगे वो। हमने तो अभी बीटिंग रिट्रीट वेलकम में है ना, हमने रद्द कर दी थी। तो मैंने कहा ठीक है, भेजेंगे भेजेंगे। वो भैया इस बीच में चैनल हो गई, एंकर तो ऐसा कर रही थी, वो एक ने तो मेरा ये स्क्रीन फाड़ गया टीवी का, मेरा गला पकड़ लिया और बोले कि अभिनंदन हमारे टीवी पे पहले आए थे, सबसे पहले यही बोल रहा है। वो मेरी ढेंडी पकड़ ली और मैंने कहा ये बोलूँगा बोलूँगा। ऐसे ही है ना, ये पाकिस्तानियों ने क्या है अभिनंदन जी को है ना गलत वीडियो बनवाया, कट कर करके झूठ बोल झूठ बोलवा के वो वीडियो चल लिया है, उसको देखना मत, बता रहा हूँ। हाँ ये तो चल लिया है। तो मैं बता रहा हूँ, फिर मैं बैठा रहा टीवी पे, वो बता नौ बज के इक्कीस मिनट पे आए वो, ये, ये तो चल लिया है। और जैसे ही वो आए भैया शेर की तरह, जैसे शेर नहीं आता, उनकी तस्वीरें देखी, पूरा देश में ऐसा जोश फैल गया। और मैंने अभी अपनी मूछें ऐसे कर ली उनके बाद, मेरे अंदर भी है ना जोश आ गया, बता रहा हूँ। हाँ, और इमरान खान का फ़ोन आया मेरे पास, बोले भैया जर जर भाई तुमसे बात हुई थी, तुमने बचा लिया यार। बोले अच्छा हुआ हमने छोड़ दिया आज, और नहीं तो एक दिन और रोक लेते हमारे। जो मैंने हमने वेलकम देखा उनका, हिंदुस्तान का जोश देखा, वो तो वो अकेला आदमी पूरे पाकिस्तान को बर्बाद कर देता, ये नामो निशान मिटाया था। ऐसा गुस्सा था लोगों में, बता रहा हूँ। हाँ तो इमरान खान का ये कह रहे थे हमसे, बता रहा हूँ। लेकिन बता रहा हूँ ये कुत्तों की बातें हैं ना, इन इन पे भरोसा नहीं करना चाहिए, बता रहा हूँ। हुआ क्या, जैसे ही वो आए वेलकम, इधर वेलकम हो रहा था, उधर सीमा पे गोलीबारी शुरू कर दी। ये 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 तो बातें हैं, कुत्ते की पूछे ना बारह साल में इतनी टेढ़ी ही निकलती है, बता रहा हूँ। हमारे पांच जवान मर गए और बता रहे पूरा दिमाग खराब हो रहा है। और ये इस पे इस मुद्दे पे ना पॉलिटिक्स वॉलिटिक्स अच्छी नहीं लगती है, छोड़ो ये नेता है ना शुरू हो जाते हैं, हैं ये वोट मांगने के लिए ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। अरे देश की बात है, गौरव की बात है, ये आपकी पार्टी का भी होता, कोई प्रधानमंत्री वो नहीं करता क्या? ये अपने देश की रक्षा नहीं करता, ये कोई बुरी बात है क्या? हाँ बता रहा हूँ। और मेरा भेजा बहुत खराब हो रहा है, बता रहा हूँ इस बात को लेके। हाँ ये देश की देश के समय एक हो जाना चाहिए पूरे देश को, हाँ मूछें ऐसी कर लेना चाहिए, बता रहा हूँ। हाँ ये देश की बात है, गौरव की बात है। तो भैया ये चल रहा है, पूरा देश जोश में है, मैं भी जोश में हूँ। नमस्कार।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।